बिहार विधान सभा के लिए जो चुनाव आयोजित है और पहले फेज के लिए आज से चुनाव अभियान की शुरुवात हो रही है और आज भागलपूर जिले के सुल्तान गज विधान सभाच्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् पेलहर के हमारे उमिद्वार स्री मनो जी आदब जी, मुंगेर जिला के तारापुर से हमारे उमिद्वार स्री मेवालाल चोधरी जी, जमालपुर से हमारे उमिद्वार स्री सेलिस कुमार जी, लखिसराय जिले के सुद्गढ़ा च्छतर से हमारे उमिद्वार स्री जी और गोविन्पुर से हमारी उद्वार स्रीमति पूर्णी मा यातब जी मैं सब का और इनके साथ जितने भी हमारे पार्टी के और हमारे गटबंधन के सब लोग इंडिये के साथ में बैठे हैं मैं उनस अभीनों का अभिनांदन करता हूं और आज हमारे पार्टी के अनेक साथियों ने यहां पर कुछ बाते रखी RCP सिंग जी ने संचेप में कुछ बात रखी अन्य हमारे साथी जो हमारे संजे जी है इन्होंने संजे जहां जी ने इस कारकम की सुरुवात कराई है हमारे कारिकारी अध्यक्ष इन्होंने भी थोड़े संचेप में अपनी बात कही है मैं सब का स्वागत करता हूँ और हमारी सुब कामना है कि चुनाओ का अभियान हमारे सभी साथी पूरी बुलंदी के साथ करे अब आज तो हम लोगों ने कारिकरम की सुरुवात की है और आज तो ये वर्चुल रैली का कारिकरम है और कल भी है और परसों से हम छित्र में जाना सुरू कर देंगे चौदा तारिक से ये पहले सी ही कारिकरम तैय है जिसका जिक्र अस्तुक चौधरी जी ने भी और संजे जी ने भी कर दिया है हम लोग तो इस काम की सुरुवात आज कर रहे हैं लेकिन आज एक दुखत घटना घट गई है आज हमारे मान्य मंत्री पिश्रावर गती पिश्रावर कल्यान मंत्री विनूत कुमार सिंग जी का आज असामरीक निधन हो गया है उनकी तवियत खराब थी वे दिल्ली में भरती हुए थे मेदानता हस्पिटल में उनका इलाज चल रहा था बीच में स्थिती ठीक हुई लेकिन फिर अचानक उनकी तवियत खराब हुई और आज वो नहीं रहे यह बहुती दुखद है वो एक लोग प्रिये राजनेता थे कैबिनिट पे तो हमारे सहयोगी थे ही लेकिन काम बहुती बुलंदी के साथ वो करते रखते थे यह तो एक अपूर्णिये च्छती है राजनेतिक और सामाजेक च्छतर में उनके असामरिक निधन से मुझे व्यक्तिकत रुप से दुख हुआ है मैं इस बात को ले करके तकलीफ है मुझे और अब उनका अंतिम संसकार जो होगा जो भी नियम है राजकिय सम्मान के साथ हो किया जाएगा और अब आगे जो चुनाव की तैयारी है वो तो हम लोगों का सब का अब दाईत तो है इसलिए आज का चुकी कारिकरम पहले से निर्धारित था इसलिए इसको अब हम लोग आगे स्थगित नहीं कर सकते थे इसलिए आज इसकारिकरम को चलाए हैं वरना उनके असामरिक मुधन से जो मुझे बहुत ही पीड़ा है तकलीफ है और अब जो हमारे जितने साथी हैं जो चुनाओं के बारे में जो बात होनी है ये सब लोग आप सब लोग अवगत हैं हमारे साथीों ने इसकी कुछ प्रारम्भिक चर्चा भी की है अब जो सुनाओ हो रहा लेकिन आप देख लिजिए कि बिहार के लोगों ने जो काम करने का मौका हम लोगों को दिया 2005 से जो काम करने का मौका दिया है और तीन टर्म से हम लोगों ने काम किया है और जितना मजबूती के साथ काम किया है हमारा क्या उद्दे सराय सुरू से नियाय के साथ विकास और इसका मतलब है हर इलाके का विकास और समाज के हर तब्के का उत्थान और यही प्रारम्भ से करते रहें अगर इसको देख लिजे और हम तो बराबर कहते रहें कि जो हालत पहले था वो कितना बुरा हाल था और उसके बार जब हम लोगों को काम करने का मौका मिला है तो कितनी मजबूती के साथ हम लोगों ने काम किया अब उसके बारे में तो हम चर्चा थोड़ी देर के बाद करेंगे लेकिन आज जो सबसे महत्पून चीज है सब को मालूम है यह जो पिछले आठ महीने से जिस तेजी से लोगों के बीच में जाकर जन समपर्खोना चाहिए था वो उस प्रकार से नहीं हो पाया और आज जिस तरह से यह वीडियो कॉन्फरेंसिंग या वर्चुल रैली के माध्यम से हम लोग अपनी बात रख रहे हैं और पहले भी रखे हैं उसका कार्ण क्या यह दुनिया भर में जो इक कोरोना वाइरस फैला है COVID-19 के नाम से इसको कहा गया है और जिस तरह से दुनिया भर में इसका प्रभाव पैदा हुआ है कोरोना का अपने देश में भी हुआ अपने राज में भी हुआ और इसको ले करके जो भी जरूरी कदम है वो कदम हमारे हां उठाए गए पहले तो जितना काम किया जा रहा था और एक-एक समय हम लोग इतना सचेत रहे हैं सुरू से ही जब से ये काम सुरू किया गया मार्च से ही जो हम लोगों ने सुरू किया है और किंद्र सरकार ने इसके लिए जो काम किया तो उनका जो गाइडलाइन जारी हुआ उस गाइडलाइन का पालू करते हुए और बिहार की स्थिती को देखते हुए जो भी आवस्य कदम था हम सब लोगों ने इसको उठाया और कितनी जाँच कुछ लोग तो बड़ी आलोचना किया करते थे जो उसे स्थिती में बाहर लोग फंसे हुए थे उनके आने का और फिर जब अन्वोध हुआ तो रेल गारी से पैसे तो अन्य प्रकार से भी लोग आ गए लेकिन रेल गारी की विवस्था के अंदर सरकार ने किया और कितनी बड़ी संक्या में लोग आए और उसमें से हम लोगों ने आठ जगों से जो लोग आये थे उनको अलग रखने के लिए जो हम लोगों ने इंतिजाम करवाया पंद्रह लाख लोगों के लिए और उसमें जो हम लोगों ने किया एक-एक व्यक्ती पर 14 दिन रखा लोगों ने एक-एक व्यक्ती पर 500 रुपया खर्च किया इतना हम लोगों ने ध्यान दिया एक-एक चीज का जो लोग बाहर फसे हुए थे उनकी पूरी जानकारी ले करके और सब को हम लोगों ने लगवग 21 लाख लोगों को एक एक हजार उपया की मदद राज सरकार की तरफ से किया एक एक काम हम लोग करते रहे और जो लोग आ गये हैं उनसे बादशीप, उनसे संपर्क और ये करते हुए कि किसी को मजबूरी में बाहर नहीं जाना पड़े और यहां पर भी अधिक से अधिक काम उनको कैसे मिले इसके लिए कितनी तयारी करके और जितना काम हम लोगों ने करना प्रारंब किया है और कोरोना का संकट घटे बढ़े नहीं इसके लिए जितने बड़े पैमाने पर हम लोगों ने जाँच की कारवाई की है आप जानते हैं एक लाग से भी जादा जाँच पती दिन हो रहा कभी कभी तो पौने दो लाग तक की जाँच हुई है और आज इस थिती क्या है दस लाग की आबादी पर इस देश में जो आस्तन जाँच है उससे लगभक तीन हजार जादा जाँच दस लाग की आबादी पर बिहार में हम लोगों ने किया एक-इक प्रकार से काम जो करते हुए और जिस तरह से हम लोगों ने कोसिस किये सब की रख्षा करने के लिए केंदर सरकार में तो दिया है और ये चलेगा, समझ लिजेए अगले महीने तक ये चलेगा नवंबर तक लोगों को मुफ्ट में उसके अलावे जो रासमकार्ड के माध्यम से अनाज मिलता हूं को उसके अलावे मुफ्ट में प्रति व्यक्ति पांच किलो अनाज देना और दाल का भी प्रबंध करना सब परिवार के लिए एक कीलो का तो ये सब काम जो किया जा रहा है बड़े पैमाने पर हर प्रकार से लोगों की सुरक्षा के लिए, लोगों के हित के लिए और अगर इस कारण से किसी की भी मृत्यू हो जाती है उनके परिवार को हम लोग राज सरकार की तरह से जो C.M. Relief Fund है उसके माद्धं से 4 लाक रुपे के हम लोग मदद करते हैं परिवार को तो हर तरह से हम लोगोंने कोसिस किये कि लोगों को पूरा करे और हर प्रकार से हम लोगोंने 3 इस्तरिये विवस्ता इलाज के लिए भी किया है हर काम किये हुए ये कोई नहीं जानता भी तो बहुत नीचे गया लेकिन कोई जानता नहीं कहीं नीचे गया कहीं फिर उपर बढ़ गया तो ये तो कोई जानता नहीं कब ये इस्तिती उपर जाए और ये कब तक खतम होगा ये तो दुनिया भर की समस्या इसलिए हम लोगों को सजग रहना है, सचेत रहना है, अब ये छुनाव चल रहा है, इस बीच में. इसलिए हम सब से विंम्रता खुरुबव कागरह यही करेंगे, कि भाई सतर्कता का इस्तिमाल कीजिए, सचेत रहा करिए. यह ज़रूर है और मास का जरूर प्रियोग करिए यह हम लोग कहने वाले हैं यह हमेशा आप से कहते रहें तो यह तो हम लोगों का आग्रह हैं आप सब लोगों से और इसके अलावे आप जानते हैं कितने लोग प्रभावित हो गया लगभग 92,63,000 लोग की जनसंख्या बार से प्रभावित हुई तो उसके लिए जो कुछ भी हम लोगों ने देखा कि ये 19 जिलों में प्रभावित हुए हैं और जितना परिवार प्रभावित हुआ है वो सब को हम लोग ग्रैशुतस रिलीव 6,000 रुपया प्रती परिवार को दे रहे हैं और दिया है हम लोगों ने अब लगभग पुरा हो गया है कोई 11 हक्टूबर 2020 तक यानि 21,86,000 बार प्रिवारों को 6,000 रुपय की दर से हम लोगों ने मदद की है और ये 1312 करोड रुपया लोगों को पहुचा है और इसके बाद जो फसल का एक जो खेती से प्रभावित हुई फसल का जो नुक्सान हुआ उसका भी आकलन किया गया है बीस लाख एकल छेतर में फसल चती हुई है इसके लिए 970 करोड रुपया लोगों को किसानों को सहायता देने की सुकृति दी हुई है अब यह अनुमती लेकर के यह सारा काम विवाग से चुकिए अब चुनाओ का पिरियड आ गया है इसमें बहुत सारी अनुमती लेनी पड़ती है चुनाओ आयोक से तो उसमें अपना सरकार के लोग काम कर रहा है तो मैं तो यही बताता हूँ और आपदा पिरितों के लिए पहले कोई काम होता था बोलने के लिए तो कई तरह के लोग बोलते रहे कोरोना के दोरान कई परकार की बात पोलते रहे और अपदा की स्थिति में कुछ बात बोलते हैं लेकिन क्या कभी हम लोगों के काम के पहले किसी ने कुछ आपदा को सम कियार हो गया किसी को मिला कुछ नहीं मिला 25 किलो अनाज वह भी नहीं होता था और हम लोगों ने जो काम करना शुरू किया आपता के लिए एक एक चीज आपता प्रबंधन के लिए हम लोगों ने हर चीज के लिए योजनाएं बना दी एक एक चीज का दिसान दिर्देश जार और उसके लिए हम लोगों ने काम करना शुरू किया और हम एक बार नहीं अनेक बार इन सब बातों की चर्चा करते रहें तो हर तरह से हम लोगों की मदद करते रहें तो इतनी इतनी जगह से और इसके अलावे आप बताईए 15 वर्ष से कितना ज्यादा हम लोगों ने development का काम क कितना ज्यादा भी कास हुआ है जो राज सकल घरेलू उत्पाद GSDP Gross State Domestic Product जिसको करते हैं अगर स्थिर मुल्य पर लीजिए तो 2005 में हम लोग आए और उसके बाद भी जो 2006-07 का हम देख रहे हैं कि जो राज सकल घरेलू उत्पाद था पूरे बिहार में इतना बड़ा इसका जो सकल घरेलू उत्पाद था राज्य का 88,840 करोर रुपया था और 2019-2020 में आकर यह हो गया है 4,14,977 करोर रुपया और इस अब्धी में इस थिर मुल्य पर राज सकल घरेलू उत्पाद की बढ़े दर यानि विकास दर 12.59 प्रत्सत की रही है अब आप सोच इस थिर मुल्य पर हम ये बात कर रहे हैं तो कितना ज्यादा कोई भी चीज हुआ है बिहार में जन संक्या के ब्रत्धी दर तो बहुत हुई है लगभग मान लिजिए 20 प्रत्सत का लेकिन 15 वर्सों में विकास का दर जो कई लोग कुछ बात बोलते रहते हैं हम आज कल आटिकिल देख लेते हैं लेगें लोगों को पता नहीं है क्या है दिहार का विकास दर Group डिजिक में विकास दर रहा लेकिन हर परिवार का, हर गाओं का, हर सर में जो काम हम लोगों ने करने की कोशिज किये, उससे ही प्रगति हुई है, उससे ही प्रतिव्यक्ति के आयन में ब्रधी हुई है, और कहीं से भी कोई हिला भुखमरी की स्थिती नहीं हुई आप जानते हैं कि कोई भुखमरी का सिकार हुआ किस तरह से हम लोग ने काम करना शुरू किया है गाओं गाओं में और भी केंदरित तरीके से काम किया अगर कोई आते बड़े बड़े उद्योग पती और यहां पर उद्योग लगाते तो उसका उसी को लोग देखते हैं कहते बड़ा उद्योग हो रा लेकिन अब वो नहीं आये क्योंकि चारों तरफ से हम लोग तो घिरे हुए वाले इलाके हैं ज्यादा बड़ा उद्योग कहा लगता समुद्र के किनारे जो राज्य पढ़ते हैं उन्हीं जगहों पर ज्यादा पढ़ता है हम लोग ने तो बहुत कोसिस की आगे भी यह बहुत सारी नीतियां हम लोग ने बनाई है कि हमारे लोग जो बाहर जाते हैं यहीं उनको काम करने के सुपधा बिले उस पर भी बहुत सारा काम हम लोग करने की कोशिस कर रहे हैं लेकिन आप देख लिजिए इतनी बात लोग बोलते रहते हैं विकास का दर कितना ज़ादा हुआ है उन्हों का प्रतिजिक्ति राजिस सक कि एक एक जगह पर लोगों ने जिस तरह से काम किया है यह सब के अनुभव के लाइक चीज तो विकास का भी काम हुआ है अब आप बताईए कामूं का राज हम दोगों ने स्थापित किया हम क्या बोलते रहते हैं कि हर तरह से किसी भी तरह से हम क्राइंग कोरप्शन कोमिनलिजन किसी भी सूरत में हम बर्दास्त नहीं करेंगे ना वराप को बर्सट बर्दास्त करेंगे ब्रस्न आप और मेर दोगनलीजभ को बर्दास्त करेंगे तो इसके लिए बिहार का इस्थान 23-10 नंबर पर है लेकिन लोग तरह-तरह की बात कर ते न तो इसलिए इस बात को कह रहा हुँ कि आप लोगों ने काम करने का मुटा दिया है तो हर छ्ष्ट्र में हम लोगों ने काम किया है और इसके अलावे जो सुरू से ही काम किया सिक्षा के छित्र में, बच्चों की पढ़ाई के लिए, आगे सिक्षा के उच्ष सिक्षा के विकास के लिए सब काम जो हम लोगों ने किया है, हम बराबर इसकी जानकारी देते रहें, लड़कियां कितना इस तुनों के बाहर रहती थी, हमारा जो प्रजिनन दर है, जो हमने कहा कि आब आदी हमारी बढ़ती जा रही है, इस प्रजिनन दर को कम करने के लिए, जो हम लोगों ने आकलन किया, और जब देख लिया, कि इस देश में अगर पती-पत्नी में पत्नी, मैट्रिक पास है, तो उसत प्रजिनन दर दो, और बिहार में भी उसका सर्वे हुआ, तो उसका भी उसत प्रजिनन दर दो, और अगर इंटर पास है, बारहमी का अच्छा पास है, तो देश में उसत प्रजिनन दर 1.7 और बिहार में 1.6, इसी से युरेका की भावना मेरे मन में आई और हमको लगा कि हम अपने हां की लड़कीओं को हमने तो सुरू सभी काम किया था पोसा की हो जिना साइ की लिया हो जिना कितने बड़े प्वएमाने पर लड़किया बढ़ी कितनी कम लड़किया पढ़ती थी मैक्टिक में एक लाग सकतर हजार और आप इस बार जो परिक्षा हुआ तो आपको पता है कि मैट्रिक की परिक्षा में लड़कियों के संख्या लड़कों से भी ज्यादा हुई तो इतना काम किया गया है और जो हम प्रजनंदर की बात कर रहे हैं इसी के लिए हर एक ग्राम पंचायत में बारावी तक की पढ़ाई हो और कुछ जो बचे हुए थे जो पंचायत वहाँ पर तीन हजार के करीब वहाँ भी नौवेक अच्छा के लिए काम सुरू कर दिये अब इससे में कोरोना का संक्रमन जो आया है उसके चलते भले ही वहाँ पर पढ़ाई बहुत करने में कई तरह क की बीच में व्यवधांधा लेकिन हम लोगों ने तो सारा इंतिजाम कर दिया और हर प्रकार से सब को पढ़ाएंगे तो कौन साथ छेत्र में स्वास्त के छेत्र को देख लिए किसी भी छेत्र में कितना काम हुआ है पहले कहां जो लोग बोलते हैं जरा उनसे पूछिए कि पंद्रा साल पती पत्नी के राज का था और क्या होता था कहां किसका इलाज होता था प्रात्मिक स्वास्त के मिर था वहां पर कितने लोग एक महीने में इलाज कराने जाते थे एक महीने में उन चालिस आप जड़ा सोच लिए मतलब एक दिन में एक मरीज प्रखंड स्तर प आप एक महीने में औस्तन प्रात्मिक स्वास्त के अंदर में दस अज्यार लोग इलाज कराने जाते हैं, तो आप ज़रा कल्पना कर लिजिए कि किसी में छेत्र में कितनी ब्रदी है, और बेडिकल के छेत्र में कितना ज्यादा इंतिजाम, लोगों की नियुक्ति भी और हमने एक एक चीज की जानकारी दे दी, हर छेत्र में विश्तरित जानकारी दे दी, और अब चुनाओ का मौका है, हम एक एक चीज में अगर विश्तरित जानकारी देंगे, तो फिर आपका समय बहुत लग जाएगी, इसलिए हम यसी बाद की चर्चा कर रहे हैं, कि एक एक और इन सब बातों की जानकारी हम लोगों ने सब लोगों को दी है। तो अब जान रहे हैं। और हम लोगों ने कहां, न्यायके साथ विकास सब का उत्थान। अब देख लिजी महिलाओं का। कितनी भूमिका महिलाओं की पहले रहती थि। आज कितनी बड़ी भूमिका उनके सिक्षा पर भी हमने ध्यान दिया और उसके बाद जो जीविका समूँ बनाया कितना कम स्वेंग साहता समूँ पहले था लेकिन जब हमनों को काम करने का मौका मिला हमने वर्ल्ड बैंक से कर्ज लेकर के जीविका योजना की सुरुवात कराई और हमने अपना लक्ष रखा और हमने देखा कि जीविका योजना से जो स्वेंग साहता समूँ बना है उसमें बहिलाओं में कितनी जागरती आ रही है उसके लिए हमने रख लिया था कि भाई कम से कम हम दस लाख स्वेंग साहता समू बनाएंगे और मुझे पुशी है कि अब दस लाख स्वेंग साहता समू तो बन गया और एक करोड बीस लाख महिलाएं इस बिहार में स्वेंग साहता समू से जुड़ गई लोग बोलते रहते हैं कुछ जानते हैं क्या उत्थान हो रहा महिलाओं का किसी को है पता सिर्फ मर्द अगर काम करते थे हमने तो सुरू में कहा कि अगर इस्त्री और पुरुष दोनों काम करेंगे तभी सही मायने में विकास होगा तो आज जो बिहार का विकास दर बढ़ा है इसके प्रती कोई ध्यान देता है हम त कुछ दों को लगता है कि जतना काम हुआ उसके बारे में कह दो के कुछ नहीं हुआ जरा बताइए इसका भत तो नहीं है कितनी बड़ी संख्यावें महिलाओं में जागरती आई है और महिलाओं के संवान के लिए जो हमने जयसे ही काम हमको करने का मौका मिला हमने पंचायत भाई कि देश में भी महिलाओं को रोक सभा और विधान सभा में मिल जाए कम से कम 35 प्रत्त का रख्षन तो हम लोगों के पास तो जितना संभा होता हम लोगों ने अब देख लिजिए 115 लग रहा है तो उसमें देख लिजिए जो भी हमसे संभा हो है हम लोग तो चाहते हैं कि सब जगह हो महिलाओं के लिए उनका उत्थान और सरकार की नौकरियों में, पुलिस में भी 35 प्रत्सत का आरक्षन और अन्य सेवाओं में भी 35 प्रत्सत का आरक्षन, आज कितनी बड़ी संख्या में जड़ा कहीं देखते हैं, साइधी कोई और राज्य होगा जिसमें इतनी बड़ी संख्या में महिलाएं पुलिस में होंगी, तो एक-एक काम हम लोग कर रहे हैं, अब हमारा काम तो है नहीं, कि भाई हम प्रचार करें, अनावस्य करें, काम कीजिए, सेवा ही हमारा धर्म, हम तो सेवा करते रहते हैं, सब की सेवा करते हैं, हम बरावर आपके बीच में इस बात को रखते हैं, तो हर तरह से, और उसी तरह से समाज के जो उपे छित लोग हैं, चाव महा दलित हों, दलित हों, अती पिछले वर्क के लोग हों, पल्प संक्यक सम उडायक लोग हो। सब के उठ्ठान के लिए जो हम लोगों ने काम किया है एक एक चीज के बारे में जो भी काम किया है आप ज़रा बताईए कि किस तरह से हम लोगों ने अनुसुची जाती जन जाती अती पिशड़ा वर्क के लिए किस तरह से हम लोगों नो द्यमी योजना के सुरुवात कराई कौँसा छित्र है जिसमें लोगों को द्योग लगाने के लिए 10 लाख रुपया में 5 लाख रुपया सरकार ग्रांट देती है और 5 लाख रुपया में बिना कोई टैक्स के उनको साहता देती है रिंदेती है तो इस तरह से जो सारा काम हम लोग करने की कोशिस कर रहा है कौन सा काम किसी भी छेत्र में अब मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना अब बताईए हर पंचायत में पहले पाँच अब कर दिया साथ यानि चार अनुशुचित जाती जन जाती को और तीन अती पिश्रेवर के लोगों को परिवहन के लिए वहां से लोग ले जाए खरीदे पचास प्रत्सत का उसमें हम लोगों ने योगदान दिया है सहायता दिये तो इस तरह से एक ये काम आप देख लिजिए सिविल सेवा प्रुत्साहन योजना ये लोग जाते हैं चाहे बिहार पब्लिक सर्विस कमिशन हो बीपीएस्सी हो या यूपीएस्सी हो अगर बीपीएस्सी में पहली परिक्षा पास कर गए तो वैसे चात्र चात्राओं को हम लोग देते हैं यूआ यूजतियों को हम लोग देते हैं 50,000 रुपया की मदद अंतिम परिक्षा के लिए और को UPSC पास कर जाता है पहला परिक्षा तो अंतिम परिक्षा के लिए उसको एक लाक रुपय की सहायता है तो हर प्रकार से किसकी तरह से एक एक तप इस तरह के तपके के लोग जो समाज के बाहर है या उसके बाद उनको पंदरह कीलो का अनाज़ देना हर महीने तो एक एक काम हुम लोगों ने किया और अभी जो अनुसुचिक जाती जन-जाती अत्याचार के सिकार होते है इसके लिए कानून बना हुआ अनुसुचित जाती, जन जाती, अत्याचार, निवारन अधियम, अधिनियम 1989, उसका नियम है 15 एक घा, अभी मीटिंग थे कुछ दिन पहले, और उसमें और उसके पहले की मीटिंग थी, जो अनुसुचित जाती के लोग हत्या के सिकार होते हैं, उन पर लगता है, कोई आक्र पर उसमें कहा कि हमको कुछ नौकरी का भी उपाय करिये, हमने फिर देखा कि भाई कानून में तो प्राफधान है, तब हमने पिछले ही साल मीटिंग में कहा कि भाई कानून में प्राफधान है, कि राज सरकार को नियम बना करके नौकरी देने का अधिकार है, ये 15 एक घा क तहट तो उसी पर हमने कहा और इस बार जब मिटिंग थी उसमें हमने मिटिंग में कहा कि इतना देर होगे अभी तक क्यों नहीं आपको नियम कर लाए और नियम ला करके उसका उपाय कर दिया गया कुछ लोग इसके बारे में बूल रहे थे अरे में कमाल की बात है देश का जो कानून है उसके अंदर प्राबधान है राज्य को नियम बना करके हम लोग तो नियम बना दिया अगर वो उसके सिकार होंगे तो उनको हम लोग मदद करेंगे हर प्रकार की सहायता तो मिलती है उसके अलावे उनको नौकरी भी देने का हम ल लिए परित्यक्ट्या महिलाओं को पशीज़ जारुपया क्या हम लोगों ने किया हुनर मौजार का कारिकरिम कितने बड़े पैवाने मालप संक्यक संबदाय की महिलाओं को हम लोगों ने पहले ही टर्म में ट्रेनिंग कराया किस तरह से उसका लाव उनको मिलना शुरू हम लोगों के लिए कुछ किया था कि क्या हुआ था जब हम लोगों को काम करने का मौका मिला 2005 में हमने दुबारा आयोग बना करके जाच कराया और उसका साथ से हम लोगों ने क्या करना सब को जो सहायता देने का काम हम लोगों ने सुरू किया मौपजा दिया सब को पिंसन दे रहे हैं जो पुलिद परिवार है पचीस सौ रुपया प्रती माह देते थे उसको बढ़ा करके तेरह में पाँचेजार रुपया कर दिया तो एक एक काम हम करते हैं हम वोट की चिंता नहीं करते हैं सेवा ही हमारा धर्म है सब की सेवा करते हैं किसी के साथ कोई अन्याय हो और हमने सुरू में कह दिया है किसी तरह से न हम क्राइम बरदास्त कर सकते हैं न कॉरप्सन बदार्थ बरदास्त कर सकते हैं न कॉम्मिनलिजन तो जोग जिनको करना था वोट ले ले लेते हैं लेकिन किया क्या, जो सिकार हुए हम यह पूछना चाहते हैं, लोग बोलते रहते हैं, हम लोग को तो हसी आती है, जब भी कोई बात करते हैं, और कोई चीज आज कल तो सोचल मीडिया हो गया, ट्वीट किया जाता है, तो ट्वीट करने पर कमेंट जो करता है, ज़रा देख ल पाइदा करने के लिए, यही सब कुछ लोग का धंधा है, और हम समाज में प्रेम और भाईचारे का महौल बनाने के लिए एक एक मिनिट हम लोगों ने काम किया है, आप ज़रा बता दीजिए कि कितनी बड़ी संख्या में और किस तरह से हम लोगों ने कोशिस करने की कोशि किया है, और आप जान रहे हैं, मदर्सा सुद्रिकरन योजना, और आपको पता है, हम तो चाहते हैं सब उर्दू पढ़ना जाने, तो हम लोग तो मिडिली स्कूल में उर्दू सिख्षकों के बारे में हमने मिर्मे कर दिया, कुछ की बहाली हुई नहीं हुई हमने फिर कहा कि भуть तेजी से करनाची उसका सम्मान होना चाहिए, स्कूना चाहिए, कोई भी भासा लोग चाहता है इसकरे, अगर कोई चाहे तो उर्दू भासा है, और एक बार जो गर उर्दू को भी सीख लेगा तो लोगों का लेंग्वेज लोगों की भासा और कितनी अच्छी हो जाएगी तो हम लोग देखे काम करते रहते हैं कौन को सा काम नहीं किया है किस शित्र में इन सब चीजों के बारे में तो सब तरह से काम अलपसंख्यक रोजगार रीन योजना इसमें हम लो कि द्याले तक का उच्छी प्रात्मिक द्याले तक का इसमें उसका निर्मान होगा तो हर प्रकार से काम करना हम लोगों ने शुरू कर दिया है इसके अलावे सब तरह से हम लोगों ने कोशिज की है काम करने का और जो हमारे महान हस्तिये हैं चाहे मौलाना मदूल हक हो अब्दूल कईमन सारी हो गुलाम सरवर हो सब के इसमृति में भवन का निर्मान कौन कोई सा काम सूफि संतों के कारिस्थलों पर खानकाहों के लिए जो कुछ भी हम लोग सहीओ करने की कोशिज कर रहे तो समाज के हर तब के काउठ्थान यह हमारा उप्द्द से है और समाज में प्रेम और भाईचारे का महौल रहे इसलिए हम लोगोंने एक-एक तरह से काम किया है और किसी की उपेच्छा नहीं हो जो केंद्र सरकार ने मिलने लिया आर्थिक आधार पर दस प्रक्सत का आरेक्षन तब काल हम लोग ने उस चीज़ को यहां पर लागू करवाया हर काम के लिए और जो ब्रिद्जन पेंसन योजना मुख्यमंतरी ब्रिद्जन पेंसन योजना जो वंचित हैं चाहूं कि जो आमधनी हो किसी में बिरादनी के वो लोग हो उन सब लोगों को भी पेंसन योजना का लाग मिले और इसके लिए लगवग 22 लाग लोग इसका लाग लेना सुरू टो कौँसा काम एके काम के लिए हम लोगों ने, हर तरह से काम किया है? तो आपको एक एक खी सुरु से ह sexuality काम किया हर छ्षितर खाल मैं के हर छितर का काम, समाज के हर तब्यका उत्वान हो, और विकास का काम हो, आप बताईे, क्या हालत था ता पहले सडक का? क्या हाल था सडक का और जो कानू का राज तो हम बताये ही है अब बताये साम के पहले साम के बाद कोई निकल पाता था और आज क्या इस्थिती है तो ज़रा इसको देख लिजिए कि एक एक चीज के लिए जो हम लोगों ने काम करना सुरू किया है सडकों का काम पूल पुलियों का कितने बड़े पैमाने पर काम किया लगबग हर गाओं को सडक से जोड़ चुके तो हर तरह से और केंदर की भी मदद से जो नेस्थितल हाईवे है उन सब चीजों में काम हो रहा है बड़े पैमाने पर पचास हजार रुपे की मदद से केंदर की तरफ से भी हो रहा लेकिन राजी की तरफ से भी अपना जो स्टेट हाईवे ग्रामीन पत है उन सब के लिए जितने बड़े पैमाने पर हम लोगोंने लोगों के बीच में सडक के निर्मान का काम किया है इतने बड़े पैमाने पर और उसके बाद उसके रख रखाओ की जिंबारी चाह सबक और पूल पुरिया पर एक एक चीज की निती कौन लोग बोलता हम इतने दिन से काम कर रहे है जितना और हुआ है पहले तर्म से भी ज़्यादा मिहनत हमको दूसरे टर्म में करना पड़ा है और दूसरे टर्म के बाद तीसरे टर्म अभी हम जितना मिहनत हम लोगों ने किया है सब के सहयोग से जो कोसिस करने की हम लोगों ने कोसिस किये तो कौन सा काम हर छेतर में अब आप बताइए हर घर बिजली उपलब्द करा दिया है कौन सा काम निगा हमने साथ निश्य की बात कही थी और साथ निश्य के अधिन क्या था महिलाओं को 35 प्रस्त का आरक्षन से ले करके हर काम जो हम लोगों ने किया है कौन कौन सा काम कृसी के छित्र में भी किसी रोड मैप बना करके जो हम लोगों ने उपज बढ़ाया है लोगों की आमदनी बढ़ी है तो कौन से छित्र में हर चीज में जो काम किया है और हर घर तो बिजली उपलब्द करा ही रहे है इसके बाद गाओं में भी लोग जो खेती के लिए बिजली चाहते हैं उसके लिए भी हम लोगों ने काम करना प्रारम किया तो कितने तरह से हम लोगों ने काम किया है अब तब जो मौका मिला है अब साथ निश्चे बताईए महिलाओं को 35% का आरक्षन दे दिया हर घर बिजली पहुचा दिया आर्थिक हल यवाओं को बल किस तरह से हम बें स्टूडेंट्स के लिए जो काम करना सुरू किये हैं ये स्टूडेंट क्रेट कार्ड योजना स्वेंग साहता भत्ता योजना कुसल यवा कारिक्रम योजना हर तरह से जो काम करने कि हम लोगों ने कोशिश किये इसके अलावे पठन-पाठन के लिए अवसर बढ़ें आगे बढ़ें सूरा कितना चरण में हर जगा पर प्रमंडल ये जिला के स्तर पर अनुमंडल के स्तर पर जिस तरह से संस्थाओं का निर्मान जितने नए मेडिकल कॉलेज का निर्मान हर जिले में इंजिनेरिंग कॉलेज हर जिले में पॉलिटेकनिक संस्थाथ ये सारा काम जो हम लोग कर रहे हैं तो इसको लोगों को दिखाई नहीं पड़ता है और उसके लिए जितने बड़े पैमाने पर काम जो हमने प्तै किया साथ निश्चे पहला और उसके अंतरगर जो काम करना सुरू किया और उसके बाद हमारा क्या था हर घर नलका जल हर हर घर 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 नलका जल पहुँचा रहे हैं पर आप जान लिजे कि 83 प्रक्सत से ज़्यादा ये काम पूरा हो चुका है ये काम बहुत तेजी से हर घर में नलका जल पहुचा देंगे हम पहुच जाएगा जो हम लोगों ने काम किया हर घर तक पक्की गली और नालियों का निर्मान तोला संपर्क योजना जो गाओं के बाहर तोला था उसका संपर्क का काम ये सब काम को जितना किया सोचाले का निर्मान सात्मा ये एक एक चीज़ पर जिस्तेजी से हम लोगों ने काम किया और इसके अलावे अन्य योजनाय भी चलाई उसके अलावे हमने जल जीवन हर्या क्याली अभियान के हम लोगों ने शुरुवात की है और कितने बड़े पैमाने पर काम करना शुरू किया मानौ स्रिंखला बनी और कितनी बड़ी संक्या में पांच करोर सोलह लाग से जादा लोग उसमें सामिल हुए अठारा हज़ार किलोमीटर से जादा लंबी मानौ स्रिंखला बनी और किस तरह से उसका असर हुआ अभी हाल में 24 सितंबर को यूएन में इस बात के लिए मुसको कहा गया हमने अपनी बात रखी जल जीवन हरियाली अभियान के बारे में कितनी बाते हम लोगों ने सब में लगे रहते हैं जो जल जीवन हरियाली अभियान में भी जो भाग लिया उसको भी कुछ लोग पाठी से निकाल दिये जल जीवन हरियाली अभियान के लिए हमने तो पूरे यह जो मीटिंग हुई थी विधान सभा विधान परिश्द की सभी दलों की और सब की राय और स प्रकार से हम लोगों ने काम करने की कोशिस किये युवाओं के रूजगार की बात आजकल बहुत लोग कर रहे हैं युवाओं का रूजगार तो यहां पर जितना हुआ है हमने साथ तारीक को भी बताया है पिछले 15 वर्सों में कुल 6,8893 युवाओं को सरकारी नोकरियों में भर्ती किया गया है सिक्षकों में 3,99,000 पत सिपाही अवर पुलिस दिरिक्षक पुलिस उपाधिक्षक अन्य बर्दी धारी 51,000 दूसे 41,41 पतों पर विभिन आयों के माध्यन से अन्य सिवाओं में 1,69,652 पत लगवक 65,000 पतों पर न्युक्ति प्रिक्रिया धीन है रिक्त दस साल तक विहार जार्खंड एक था और तब फुल मिला करके कितने लोगों को रोजगार मिला आज प्रवशन लोग दे रहें कितने लोगों को रोजगार मिला पंद्रा वर्सों के कारेकाल में 95,734 पदों पर भरती किया गया जिसमें 90 से 2000 के बीच न्युक्तियां दिहार और जार्खंड को मिला करके थी सिख्षक का 33,499 पुलिस सेवा 9,199 अन्य पदों पर 53,000 तो इस तरह से और आज की बात करने और जितना तेजी से रोजगार के लिए और हर प्रकार से हम लोगों ने काम किया है अब कोई बोलता है कि हम इतना दे देंगे यह भला बताईए लोग बता रहा है कि कैबिनेट का बैठख करके हम इतना दिखवा देंगे अरे जो 15 साल का था उसमें कैबिनेट का मीटिंग होता था जी कैबिनेट की प्रत्यासा में मीटिंग करते थे जब हम लोगों की सरकार बनी तो हम लोगों को अनेक कैबिनेट का डिसियन देना पड़ा कि कैबिनेट की प्रत्यासा में मिरने लोग कैबिनेट तो करते नहीं थे समय पर कैबिनेट मिनिस्टर्स का भी कोई सम्मान नहीं देते थे कौँ से इस्थिती थी चंद लोग को छोड़ देजिए तो बाकी लोगों की क्या इस्थिती थी किस तरह का सरकार चलाते थे और कहीं से भी कोई बात करे प्रचारित करे ये संभव है आप समझ सकते हैं दुनिया में कहीं भी आजकल बिरुजगारी की बात को कर रहे हैं जिरा बताइए तो दुनिया के किसे भी मुल्क में सरकारी सेवा वही सब को नौकरी मिलती है ये है संभव ये कहीं किसी को पता है लेकिन इस तरह की बात करें जिसे हम लोगों को कहेंगे सचेत रहिए हम लोग एक एक काम कर रहे हैं लोगों की आमदनी बढ़े लोग आगे बढ़ें और जो काम हम लोगों ने किया हास तक इस काम को तो जारी रखेंगे ही और उसके अलावे हम लोग उसके आगे काम करते रहेंगे और इसके लिए हम लोगों ने क्या क्या काम कर दिया है हर प्रकार से जो अजोगिक नीतियों के बारे में जो हमने आपको शुरू में ही बताया है जो उसमें संसुधन किया है और उसके बार अगर आप लोगों ने मौका दिया आगे काम करने का तो हम लोग तो जो कुछ भी हम लोगों ने काम आज तक किया है। और इसके बारे में 25 तारिक को हमने प्रेस कौन फेंस में बताया आगे के बारे में अगर फिर मौका मिलता है तो कम से कम इतना काम तो करेंगे और जो हमारा NDA है उसमें और बाते आएंगी उसमें और चीजों को जोड़ा जाएगा लेकिन इस तरह से हमने जो तैक किया है अगर आइटी आई है उसकी गुलबत्ता इतनी बढ़ाएंगे जो नई टिक्नलोजी आ रही है और नई टिक्नलोजी के जरिये लोगों को काम करने का मौका मिलेगा उस सब टिक्नलोजी की भी वहां पढ़ाई कराएंगे उस पढ़ाई के अलावे ताकि इन लोगों को और बेहतर काम करने का मौका मिले यहीं नहीं और आप जान लिजे कि हर जिले में Mega Skin Center अल्पव्धी में कम अबदी में ही प्रसिक्षन तो हम लोग तो कर रहे हैं उसके अलावे उसके अलावे भी उसमें कंप्यूटर पर काम करना लोग सिखते हैं लेकिन आप इसके माध्यम से जो नई तकनीक है और जिसका उपयोग करके लोग ज्यादा रुजगार पा सकते हैं उस तरह की नई तकनीक को सिखाने के लिए लोगों को बताने के लिए ये काम हम लोग करेंगे और हर प्रमंदल में टूर रूम बनाएंगे जिसमें जो भी पढ़े हैं चाहे की ट्रेनिंग दे करके जो आज बाहर लोगों को जाना पड़ता है हम तो साथ निश्य दो के अंतरगत जो पहला प्राबधान हमने किया है युवा सकती बिहार की प्रगति यानि लोगों को इतनी ट्रेनिंग और इतना काम यहां का वो कर पाएंगे कि किसी को मजबूरी में बाहर जाने की नौबत नहीं आएगी कोई इच्छा से बाहर तो जाना चाहे उसको रुकावट नहीं है लेकिन किसी को मजबूरी में नहीं जाना पड़े तो ये काम हम लोगों ने सोचा किया है और स्किल और उद्यमिता के लिए हम एक बिभाग अलग से बनाएंगे ताकि इसमें सब चीजों को एक साथ जोड़ करके एक एक काम हम लोग करवाएंगे और इसके अलावे उद्यमिता विका से तो अनुदान देंगे यवाओं को तीन लाक रुपे की आर्थिक आर्थिक अनुदान देंगे और साथ लाक रुपे तक के रिन पर ब्याज अनुदान भ तो जो विशेशी हो जना अभी जो हम लोग अनुसुचिक जाती जन जाती अती पिश्रे वर्ग के लिए जो हम लोग 10 लाख रुपया के सहायता 5 लाख रुपय का अंदान और जो हम लोग बदद करते हैं ब्याज मुक्तरिन 5 लाख रुपया देते हैं तो उसी तरह से हर महिल को जो अनुसूचित जाती जन जाती अती पिछने से अलग भी महिलाएं हैं हर प्रकार के हर महिलाओं को इस तरह का लाब हम लोग देंगे और इसके बाद आप जानते हैं हम लोग देते हैं जो उच्छतर सिक्षा पास करती है मैट्रिक पास करती है इंटर पास करती है इंटर पास करने पर अभी वाहित महिला को हम लोग दे रहे हैं दस हजार रुपया और जब वो पास कर जाती है अब अगली बार हम लोगों को मौका दीजिएगा तो हर महिला को इंटर पास करने के बाद पचीस हजार रुपया और प पास कर गई graduate हो गई तब तो इस तरह से उसको करेंगे और इसके अलावे एक एक काम छेत्रिय प्रसासन में सिर्फ हम महिलाओं के आरक्षन में यकीन नहीं करते हैं जितना भी हमारा है हर प्रकार का जो सरकारी offices हैं चाहे वो पुलिस का हो या प्रसासन का हो या किसी भी छेत् महिलाओं की पोस्टिंग और उसकी भागेदारी सुनिस्चित होनी चाहिए हर जगह दीखे कि सिर्फ सरकारी दफ्तर में पुरुस नहीं है जो हमने 35 प्रसात का आरक्षन दिया है 2015 से ही तो इस तरह से उसमें भी महिलाएं रहे यह भी हम लोगों ने प्रापधान महिलाओं के लिए किया है और उसके अलाबे हम तो पहले से ही बोल रहे हर खेट तक सिचाई का पानी पहुचा देंगे अगली बार मौका मिलेगा हर खेट तक सिचाई का पानी पहुचाएंगे यह बात हमने इसी महीने में एक मार्च को ही हमने कहा था इसका अलाग उसके बाद से मिर सभी गाउं में सोलर स्ट्रीट लाइट लगवाएंगे अब हर घर तक बिजली दे दिया पहुंच गया लेकिन हर गाउं में सोलर स्ट्रीट लाइट लगेगा ताकि बाहर ही रौस्दी रहे यह उपाए हम लोग करेंगे ठोस एवं तरल अवसिस्थ प्रवंधन कोई भी किसी योजनाओं के अंतरकर जितना काम है जिसका हमने जिक्र किया है वो सब का मिंटेनेंस अनुरक्षन का काम होगा और इसके अलावे पसुय मत्सन साथनों का विकास चौर छित्र विकास पर जोर एक एक चीज़ किया जाएगा लेमन ग्रास और खस ग्राम की खेती से भुपरा जन उसके अलावे सहरों में वर्सा जलके निकास है तू स्टॉर्म वाटर ड्रेने सिस्टम को विक्सित किया जाएगा बृध जनों है तू आस्रे स्थलका निर्मान अब ये जान लिजी हर सहर में बृध जनों के लिए कई लोगों को परिवार में इज्जत नहीं होती है वो बाहर रहना चाहते हैं ऐसे बृध जनों के लिए हम लोग आस्रे स्थलका निर्मान हर सहर में करा देंगे ताकि कोई बृध जन को किसी तरह की परिसानी नहीं हुए और इसके बहतर प्रवंदन और संचालन के विवस्ता की जाएगी और सहरी गरीबों है तू उनको रहने की किसी भी प्रकार का उसको रहने का स्थान नहीं है मकान की बात तो चोड़ दीजिए तो ऐसे तमाम लोगों को हम लोग इंतिजाम करके बहुमंजला इमारत बना करके सब को रखने का इन्जाम करेंगे और इसके अलाबे सहर हो या महत्पुर्नदीग हाट हो इन सब में मोक्ष धाम का निर्वान घेर करके करेंगे और विद्जुत सवदाह गरी भी हर जगा प्रबंद करेंगे ताकि किसी तरह से लोगों को अंतिम संसकार में कोई तरह की कठिनाई नहीं हूँ सुलब संपर्कता के लिए साथ निश्य में हम लोगों का है ग्रामीन पथों के संपर्कता अब जो गाहर गाओं को जोड रहे हैं लेकिन अब वो ऐसे पथ भी बनाएंगे कि एक दूसरे गाओं को जोडते हुए अगर हम किसी अच्छी और जगों पर जरूरी जगों पर जाना चाहें तो महां जा सकते हैं स्टेट हाइवे नेस्नल हाइवे या कोई थास जगह है अस्पताल कई तरह की चीजे हैं जहां पर पहुँचाना वैसे जगों के लिए भी हम लोग और भी सड़कों का योजना बना करके उसका निर्मान कराएंगे ताकि और लोगों को कम से कम समय में उचित जगह पर जाने में सुविधा हो और सहरी छित्रों में अब आप जानते हैं धीरे धीरे ट्रैफिक बढ़ रहा तो सहरी छित्रों में बाइपास का निर्मान और फ्लाई उभर का निर्मान यह भी कराएंगे और सब के लिए अत्रित स्वास सुविधा सब के लिए कहने का मतलब पसुओं के लिए भी यानि आप समझ लीजी आठ से दस पंचायत में हम लोग पसुओं के लिए चिकित्सा केंडरा स्थापित करेंगे पसुओं इस्पताल आठ से दस पंचायतों में और एली मेडिसिन की सहायता से हर गाउं को जोड करके अगर किसी का कोई पसुओं को किसी प्रकार की बिमारी तो उसको वो सूचना दे सकता है लोग देख भी सकते हैं दवा के बारे भी बता सकते हैं और आकर के अस्पताल से उसको देख सकते हैं तो पसुओं के लिए भी इंतिजाम और लोगों के लिए भी गाओं गाओं तक जो स्वास सुधाओं के बहतर उपलता के लिए जो स्वास खुट केंदर है उसकी संख्या और बढ़ाते हुए और उसके बाद उसमें भी बहतर इंतिजाम करके जाज के लिए भी और उसको लिंक करेंगे हम लोग देली मेडिसिन से जो भी हॉस्पिटल है जितने हमारे हर अस्पताल के लिए चाहे उसको जिला के अस्पताल में और काु में हिर से ही पता चल जा और उसको किस प्रकार की जांच होनी चाहिए उसके जांच का इन्जाम किया तो यह सब काम करें अब आप सोच लिआ तो हम लोगों ने सोच लिया है एक एक चीज तो जो काम करते रहे हैं आगे भी काम करेंगे ये तो आपनों का धर्म हमारा धर्म है लोगों की सेवा करना अब आप लोगों पर निर्भर है कि वो क्या चाहते हैं और लोगों को काम में दिल्शस्पी नहीं है लोग अपनी बात आपको दूसरे धंग से रख करके समाज में भ्रह्म पैदा करना चाहते हैं, हम तो सब लोगों से अपील करेंगे कि समाज में प्रेम का, भाईचारे का, सद्भावना का महौल रहे, और काम के आधार पर आप निरने लीजिए, हम लोगों ने इतना दिन काम किया है, काम के जो हम लोगों के अपनी हैसियत है, उसे भी काम कर रहे हैं, और किंद्र का भी सहयोग हर छेत्र, चाहे आज के आधनी द्यूग में कुरोना की बात हो, या किसी चीज़ की बात हो, उसमें मदद, या ने प्रकार जो हमारे बाहर लोग फसेत्र यहां आ गये हैं, उनको यहां उनको काम बेहतर दिया जाए, उसके लिए मदद, इसके अलावे सब लोगों के लिए जिस प्रकार से प्रधान मंतरी किसान, संबान, निधी, योजना, हने प्रकार की, सड़क और पूल प्रशेत्र में बप्र सहयोग, मेडिकल कॉलेज के निर्मान में सहयोग, हर तरह से आ निर्मान में वालुब है कि किस प्रकार से जो भी काम किया गया है, तो हर तरह से, राज्य सरकार अपना काम कर रही है, और केंदर सरकार से भी सहयोग बिल रहा है, इसलिह हम तो आग्रह करेंगे, कि आप इन सब चीजों को काम के आधार पर आप दिरने लीजे, हम लोग- त जगते हुए आप वोट दीजियेगा और हमारा तो यही वादा है काम करते रहे हैं आप मौका दीजियेगा दाइए और काम करेंगे लेकिन आप तो मालिक भический जंता अधिस्क होगा क्यों के processo लेकिन अगर मौका दीजिएगा तो हमने इस बात की चर्चा की हम तो लोगों के बीच में शेवा करते हुए काम करते रहेंगे हर इलाके का विकास समाज के हर तबके का उठान जो न्याय के साथ विकास जिसकी हमने चर्चा की है। अर हर बार हम इस बात का जिक्र करते हैं, ये काम तोंगों करते ही रहेंगे और लोगों की सेवा करेंगे, लेकिन दूसरे लोगों में कोई दम नहीं है, ये हम बता देना चाहते हैं। समाज को बाटना चाहते हैं और हम समाज को एक जुट करना चाहते हैं लोग समाज को बाटना चाहते हैं अनेक प्रकार के भ्रम पैदा करके लोगों को बाटना चाहते हैं लेकिन हम लोग तो समाज के हर तबके के उत्थान के लिए काम करते हैं तो हम तो यही आपसे अपील कर न काम करने के बारे में किसी भी प्रकार का अनुभव है न अब आज कल तो चल रहा है यह क्या अवेस्थिती है हम लोग तो पूरे विहार को अपना एक परिवार मानते लेकिन कुछ लोग का क्या है पती पत्नी बेटा बेटी यही परिवार है और हमारे लिए तो पूरा विहार परिवार है तो हम तो पूरे विहार के परिवार के सदस्य है और हम सब एक परिवार के अंग है और कुछ लोग जो नीजी परिवार बात पर चल रहे है समाज को जो बाटने की कोशिस कर रहे है इससे सचेत होईएगा आप जान लिजे विकास का काम जितना हो लेकिन अगर आपस में जगड़ा पैदा किया जाएगा तो विकास पीछे चला जाता है इसलिए आपस में विवाद पैदा करने की जो लोग कोसिस करते हैं सचेत रहिए, सजग रहिए और समाज के हर तबके को ठान के लिए जो हम लोगों ने काम किया है उसकी बात को मौलिक रूप से समझिये और जिस प्रकार से हम लोगों ने सेवा किया है अब जो नई पिढ़ी के लोग है अब पंदरा साल से काम कर रहा है 15 साल पहले जो बुरा हाल था उसके बारे मुसको कोई जानकारी नहीं होगी तो ये तो आप लोगों का कर्तब है कि लोगों को बता दीजी एक एक चीज़ को लोग देख लें और किस तरह से नई पिढ़ी के लोगों को युवक और उगुतियों के उत्थान के लिए जो बात हमने आपको भी बता दिया और जो बात हम प्रति दिन बोलेंगे और जो बात हम लोगों का हमारा जो कर्तब्य है कि हम नई पिढ़ी को और आगे बढ़ाएंगे ताकि लोग विकास करें समाज को आगे बढ़ाएं और एक बात हम कहकर कि अपनी बात समाप्त करेंगे कि कुछ लोग हैं जो समाज में विवाद पैदा करना चाहते हैं और उसके साथ साथ परियावरन पर संकट लाते हैं समाज सुधार की बात नहीं करते हैं हम परियावरन के संदक्षन के लिए काम कर रहे हैं हमने बिहार के महिलाओं की मांग पर सराब बंदी लागू किया चंद लोग गड़बड करने वाले तो होंगे ही ये कोई नहीं कह सकता है कि समाज का हर व्यक्ति ठीकी हो सकता कुछ तो गड़बड करता लेकिन आम तोर पर जो लोगों को इसका फायदा हुआ है किस तरह का लाप और बाल विवा और दहेज पृथा के खिलाप भी हम लोगों ने भियान चला है तो हम लोग तो समाज सुधार के लिए भी काम करते हैं समाज में प्रेम भाईचारे का महौल सद्भावना का महौल पैदा करने के लिए काम करते हैं विकास का काम करते हैं असर विकास नहीं न्याय के साथ विकास यानि हर इलाके का विकास हर तपके का उत्थान इसके लिए जो काम करते हैं और जो भी किनारे पर था हासिये पर था उनको मुख्यधारा से जोडने के लिए चाहे वो महादलित हों, दलित हों अती पिछले वर्ग के लोग हो और सुचिष जन जाती के लोग हो महिलाये होँ तक लोग हो इन तमाम लोगों को आगे बढ़ाने के लिए हम लोगों ने काम किया है तो इन सब चीजों को ध्यान में रखिएगा गौर कीजिएगा और हम तब यही आगरह करेंगे कि यहीं चीजों को ध्यान में रखते हुए और हमारे जितने उमिदवार हैं मैं सब को अपनी सुभ कामनाय देता हूँ सब लोग महिनत करिए लोगों के साथ जन संपर करिए और लोगों को एक एक बात बताईए और समाज के हर तबके के लोगों को हम यही अपील करेंगे कि काम के आधार पर आपका निरने होगा तो यह सबों के हित में होगा राज्य के हित में होगा और देश के हित में होगा तो इनी असी सब्दों के साथ मैं आप सब लोगों से यही आक्रह करूंगा, यही मैं अनुलोथ करूंगा, कि काम के आधार पर ही आप सब चीज़ का आकलन करके, अध्यन करके मतदान किजिए. यही हम निवेदन आप सब लोगों से करेंगे. और इस वार जो मत्दान होने वाला है तो हम तो आप सब लोगों से ही आगरह करेंगे कि भाई ये जो मास्क है ये मास्क पहन करके ही मत्दान कीजिएगा मैं यही आगरह करूँगा कि वोट डालने जाहिएगा तो मास्क पहन करके वोट डालिएगा और महिलाओं से तो हम हमेशा अनुरोध करते रहें सब से पहले जाकर के भोट आप डालिएगा तो इस सब्दों के साथ मैं आप सब लोगों को फिर्दे से धन्यवाद देते हुए आप सब का अभिनन्न करते हुए मैं अपनी बाद समाप करता हूँ और हमारे जितने उमिदवार है और इंडिये के जितने भी उमिदवार है सब लोगों को भारी मतों से विजयी बनाईए यही अनुरोध और निवेदन करते हुए मैं अपनी बाद समाप करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद कि बहुत बहुत धन्यवाद मानिये उखमंत्री जी और हम लोग के बीच में मानिये सांसद दलन सिंग जी भी आया है मंका विस्वाकत इस कारिकरम में करता हूं और जितने साथी ग्यारों पिधान सभा से जुरे एंडिये के जितने कारिकरता जितने नेता जो भी भिन छेत्र में इस कारिकरम में जुरे रहा है जो हमारे साथ ही यहां पर प्रोग्राम और नइस कर रहा है बता रहा है कि बरी संख्या में लोग अलग अलग जगह पर इस कारिकरम को देख रहा है मैं सब को धन्यवाद देते हुए अपनी बात समात करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद कि इन्पर कि बुस्त करता हुआ बौट को जो है